नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक सवाल के बारे में बात करेंगे। वो सवाल यह है कि क्या हम जॉब करते हुए अपने पीएफ अकाउंट से पेंशन फंड का पैसा निकाल सकते हैं? हो सकता है कि ये सवाल आपका भी हो। तो आज के इस वीडियो में हम इसी सवाल का जवाब डिटेल में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक और चैनल को भी कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे पीएफ अकाउंट में जितना भी पैसा जमा होता है उस पैसे में से हम कुछ पैसे को जॉब करते हुए निकाल सकते हैं। इसके लिए हमें एडवांस क्लेम करना पड़ता है। और आप ये भी जानते ही हैं कि हमारे पीएफ अकाउंट में जितना भी पैसा जमा होता है वो पैसा दो पार्ट में जमा होता है, एक है पीएफ फंड और दूसरा है पेंशन फंड। अब पीएफ फंड के पैसे को हम जॉब करते हुए एडवांस क्लेम के जरिए निकाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर बात हो रही है पेंशन फंड के बारे में। तो अगर बात करें कि जॉब करते हुए पीएफ अकाउंट से पेंशन फंड का पैसा निकाल सकते हैं या नहीं, तो देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि जॉब करते हुए पीएफ अकाउंट से पैसा निकालने के लिए हमें एडवांस क्लेम करना पड़ता है और एडवांस क्लेम के जरिए पीएफ अकाउंट से हम पीएफ फंड का पैसा निकाल सकते हैं, यानी कि एडवांस क्लेम के जरिए हम एम्प्लॉय शेयर और एम्प्लॉयर शेयर इन दोनों का पैसा निकाल सकते हैं। लेकिन जॉब करते हुए एडवांस क्लेम के जरिए हम पेंशन फंड का पैसा नहीं निकाल सकते। लेकिन अब यहाँ पर एक सवाल यह आता है कि अगर जॉब करते हुए पीएफ अकाउंट से पेंशन फंड का पैसा नहीं निकल सकता है तो फिर पीएफ अकाउंट से पेंशन फंड का पैसा हम कैसे निकाल सकते हैं? तो देखिए पीएफ अकाउंट से पेंशन फंड का पैसा सिर्फ एक ही कंडीशन में निकल सकता है और वो कंडीशन है जॉब छोड़ने की। जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपनी जॉब छोड़ते हैं तो जॉब छोड़ने के बाद आपको अपने पीएफ अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट अपडेट करना होगी और डेट ऑफ एग्जिट अपडेट करने के बाद आप फुल एंड फाइनल क्लेम के जरिए फॉर्म टेन सी को सबमिट करके अपने पीएफ अकाउंट से पेंशन फंड का पूरा पैसा निकाल सकते हैं। लेकिन दो ऐसे कारण भी हैं जिनके बारे में आपको जानना चाहिए, जिन कारणों के चलते अगर आप अपनी जॉब छोड़ते हैं तो आप पीएफ अकाउंट से पेंशन फंड का पैसा नहीं निकाल पाएंगे। पहला कारण तो यह है कि अगर आप छह महीने से कम समय के लिए जॉब करते हैं, यानी कि आप छह महीने से पहले अपनी जॉब छोड़ देते हैं, तो जॉब छोड़ने के बाद आप अपने पीएफ अकाउंट से पीएफ फंड का पैसा तो निकाल सकते हैं, लेकिन पेंशन फंड का पैसा नहीं निकाल पाएंगे। और दूसरा कारण यह है कि अगर आप नौ साल छह महीने से ज्यादा समय तक जॉब करते हैं तो जॉब छोड़ने के बाद आप अपने पीएफ अकाउंट से पीएफ फंड का पूरा पैसा तो निकाल सकते हैं, लेकिन पेंशन फंड का पैसा नहीं निकाल पाएंगे। तो ये दो वो कारण है जिनके चलते अगर आप अपनी जॉब छोड़ते हैं तो जॉब छोड़ने के बाद भी आप अपने पीएफ अकाउंट से पेंशन फंड का पैसा नहीं निकाल पाएंगे। बाकी आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो के जरिए बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और ये वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।